दोस्तो आज हम आपको एक ऐसे पिता के बारे में बताने जा रहे हैं जिन्हें अपने बेटे से सर ने मिला है इससे पहले आपने ऐसी कहानी कभी नहीं सुनी होगी हमारे समाज में अक्सर हमें हमारे पिता से अपना सर ने मिलता है और यह आज यह कल की नहीं बलकि कई सालों से चलती आ रही है पर अगर आपको कोई कहे कि इस वक्त एक ऐसा बेटा भी मौजूद है जिसने अपने पिता से सरनिम लिया नहीं है बलकि उन्हें सरनिम दिया है तो आपको यह सुनने में थोड़ा अजीब जरूर लगेगा लेकिन चौकिये मत क्योंकि ऐसा हुआ है और ऐसा बिहार के गोपाल गंज में हुआ है हम जिस शक्ष की बात कर रहे हैं वह कोई ऐसे वैसे सक्ष नहीं बलकि बॉलिवुड के दिगजभिनेता पंकश त्रिपाठी है जो इस वक्त एक के बाद एक कई सुपर हिट फिल्में देकर अपने अभिने का लोहा मनवा चुके हैं यह बात काफी कम लोग जानते हैं कि पंकश त्रिपाठी को अपने पिता से सरनिम नहीं मिला है बलकि पंकश त्रिपाठी ने अपने पिता को सरनिम दिया है आम तोर पर त्रिपाठी, दिवेदी या तिवारी असम पश्रिम बंगाल जैसे राज में होते हैं इन्हें ये सरनेम इसलिए मिला है क्योंकि कहा जाता है कि इन्हें त्रीवेद यानि की रिगवेद, यजुरवेद और शामबेद का ग्यान होता है. पंकश्त्रिपाठी के पिता बनारस तिवारी का टाइटल तिवारी से तिवारी से तिवारी बनने की कहानी बेहधें दिल्चस्प है पंकश्त्रिपाठी ने खुदिया बताया है कि उनके चाचा और आने लोग के तिवारी टाइटल हुआ करते थे बच्पन में उन्होंने देखा कि उनके परिवार में चाचा सरकारी जौब में अधिकारी बन गए थे और एक जो बाबा थे वह हिंदी के प्रोफेशर बन गए थे जितने तिवारी सरनेम के थे वह सभी या तो कर्मकांड और पूजा पाठ करते थे या फिर खेती करते थे ऐसे में पंकश्त्रिपाठी को यह लगा कि हो ना हो यह सारा खेल सरनेम का है और उनके दिमाग में यह बैट गया था कि कहीं तिवारी सरनेम के चक्कर में उन्हें भी पूजा पाठ, कर्मकांड या खेती ना करना पड़े इसके बाद उन्होंने सरनेम चेंज करने का फैसला लिया जब उन्होंने मैट्री की परिक्षा दी तब उन्होंने फॉर्म भरने के दौरान अपने पिता के टाइटल को बदल कर पंडित बनारस तिवारी से पंडित बनारस त्रिपाठी कर दिया और आज तक उनके पिता को इसी नाम से जाना जाता है हाल ही में अंठानवे के उम्र में पंगश्त्रिपाथी के पिता का निधन हो गया था जहां आज भी वह अपने पिता को काफी याद करते हैं अगर वर्क फ्रंट की बात करें तो रन फिल्म से अपने करियर की शुरुआत करने वाले पंकश्ट्रिपार्थी आने वाले समय में मैं अटल हूँ फिल्म में नजर आएंगे जिसमें वा पूर प्रधान मंत्री रहे अटल वेहारे वाजपेई का रोल निभाएंगे जिसे लेकर पंकश्ट्रिपार्थी काफी चर्चा में चल रहे है